आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
देखिए हमारे पास प्रश्न है, गुणांक को समान के विलोपन विधि द्वारा निम्न समीकरणों का के निकाय का हल ज्ञात कीजिए। विलोपन विधि से ज्ञात करना है आपने, तीन एक्स जमा दो वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स जमा तीन वाई बराबर चार। ठीक है, तो विलोपन विधि देखिए हमें पता है, पहले तो हम इसको लिख लेते हैं, ये समीकरण एक मान लेते हैं इसको, ठीक है, इसको समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है, और दूसरा मान लेते हैं समीकरण दो है ये, ठीक है, तो इसको समीकरण दो मान लेते हैं, ठीक है। तो गुणांक को समान करने के लिए विलोपन विधि क्या कहता है, विलोपन विधि ये कहता है कि आप पहले वाले समीकरण को पहले वाले समीकरण को दो से गुना कर देते हैं, ठीक है, तो पहले वाले समीकरण को दो से गुना करना है और दूसरे वाले समीकरण को तीन से गुना कर दीजिए, ठीक है, तो दो से गुना कर देंगे पहले समीकरण को तो अब कितना हो जाएगा, दो तीन छह एक्स, ठीक है, दो से ये वाई गुना होगा तो कितना जाएगा, चार वाई बराबर ग्यारह, दो से गुना होगा तो बाईस हो जाएगा, तीन से गुना करेंगे इसको तो ये कितना आ जाएगा, छह एक्स हो जाएगा, तीन से तीन वाई को गुना करेंगे तो नौ वाई हो जाएगा और चार को गुना करेंगे तो बारह हो जाएगा। फिर इसको घटा देते हैं, है ना, तो इसको घटाने पे क्या होगा, देखिए एक्स प्लस का और माइनस का कट जाएगा, चार में से नौ गया तो माइनस का पांच वाई बच जाएगा और बाईस में से बारह घटाएंगे तो ये दस बच जाएगा प्लस का, तो वाई बराबर कितना आ गया, दस बटे में माइनस पांच, माइनस पांच से इसको भाग करेंगे तो माइनस दो आ गया, ठीक है, तो वाई का मान आ गया माइनस दो, ठीक है। हमें हल निकालना है तो अब हमें एक्स भी निकालना है, तो किसी भी समीकरण, ठीक है, तो समीकरण एक को ले लेते हैं, समीकरण एक से हमें पता है कितना दिया हुआ है, तीन एक्स जमा दो वाई बराबर ग्यारह दिया हुआ है, ठीक है, तो तीन एक्स और जमा दो वाई, वाई हमने निकाल लिया और कितना माइनस दो है ना, माइनस दो लग देते हैं यहाँ पे तो बराबर ग्यारह, ये कितना आ जाएगा तीन एक्स माइनस चार बराबर ग्यारह, ठीक है, तीन एक्स बराबर ये चार इधर जाके, ठीक है, जुड़ जाएगा, ठीक है, तो ग्यारह जमा चार हो जाएगा, तो ग्यारह जमा चार कितना आ गया, ये पंद्रह आ गया, तो x बराबर कितना आ जाएगा, तीन इधर गुना में है तो भाग में आ जाएगा इधर आके, तो तीन पचे पंद्रह होता है, ठीक है, तो x बराबर पांच आ गया, तो यहाँ से हमारा पास हल आ गया, ठीक है, तो इसका उत्तर क्या आ गया जो हमें हल चाहिए, तो इस समीकरण का हल क्या है, x बराबर पांच तथा y बराबर माइनस दो, यही हमारा उत्तर होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।